सबसे बड़ा अधिकार, मतदान से क्यों इंकार? हमारी इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रवीण तिवारी। दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे सशक्त लोकतांत्रिक व्यवस्था, सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश भारत। लोकतांत्रिक व्यवस्था में जनता को अपनी सरकार चुनने का अधिकार दिया गया है। अपने प्रतिनिधियों को चुनकर संसद में भेजने का लोगों को मिला अधिकार सबसे बड़ा अधिकार है। इसका इस्तेमाल हर खासो आम को करना चाहिए और ये हमारा कर्तव्य भी है। लेकिन मतदान को लेकर लोगों में वैसा उत्साह देखने को नहीं मिल रहा है। खासतौर पर प्रथम चरण के बाद देखें तो ऐसा लगता है कि इस बार शायद उतना उत्साह देखने को नहीं मिल रहा है। शत प्रतिशत मतदान के लक्ष्य को हासिल करने से भारत काफी दूर है। चौबीस के चुनाव में जो voting ट्रेंड सामने आए हैं वो बेहद ही हैरान करने वाले हैं। वो भी तब जब राजनीतिक तौर पर न सिर्फ लोगों में जागरूकता पैदा हुई है बल्कि वो राजनीतिक मुद्दों पर अपनी सक्रियता भी दिखा रहे हैं। ऐसे में voting ट्रेंड में कमी परेशानी की बात है। यानी आप देख रहे हैं एक तरफ राजनीति की बात हर जगह हो रही है, हर चौक चौबारे पर इसकी बात होती है, लोग इसमें खासी दिलचस्पी ले रहे हैं, फिर मतदान करने के लिए बाहर क्यों नहीं निकलते हैं? लाइन में लगने की दिक्कत है, गर्मी की परेशानी या कोई और दिक्कत है। कई बार लोग चाहते तो हैं और चाहकर भी अपने इस सबसे महत्वपूर्ण अधिकार का प्रयोग नहीं करते और ये चिंता का विषय है। ज्यादा से ज्यादा मतदाता अपने मताधिकार का इस्तेमाल करें और वो ऐसे उम्मीदवारों को चुनें जो सशक्त राष्ट्र के निर्माण में मददगार साबित हो सकें। चुनाव में मताधिकार को बढ़ाने के लिए चुनाव आयोग और राजनीतिक पार्टियों की क्या क्या तैयारियां हैं, आइए इस पर देखिए हमारी खास पेशकश, सबसे बड़ा अधिकार, मतदान से क्यों इनकार।
voting ट्रेंड से बढ़ी टेंशन, प्रोत्साहन राशि का ऐलान, मतदाताओं के लिए प्लान, घर घर दस्तक अभियान, सुविधाएं बढ़ाने पर जोर, सोशल मीडिया से संदेश, भागीदारी बढ़ाने का निर्देश। पार्टियों ने भी कसी कमर। मतदाताओं पर पड़ेगा असर। चुनाव लोकतंत्र की बुनियाद।
चुनाव में अठारह साल और उससे ज्यादा उम्र के लोगों को मतदान करने का अधिकार हासिल है। मतदान के जरिए ही यह तय होता है कि सरकार किसकी बनेगी। अपने अपने क्षेत्र से प्रतिनिधियों को चुनने की जिम्मेदारी मतदाताओं की होती है। लिहाजा चुनाव उम्मीदवारों के लिए ज्यादा से ज्यादा लोगों का समर्थन हासिल करने की चुनौती है। तो मतदाताओं के पास इस बात का विकल्प होता है कि वो अपनी कसौटी पर खरे उतरने वाले उम्मीदवारों को जिताने में अहम रोल अदा करें। इस लिहाज से चुनाव में एक एक वोट का महत्व होता है और इसी को ध्यान में रखते हुए मतदान प्रतिशत को बढ़ाने पर जोर दिया जा रहा है। हालांकि मतदान को लेकर मतदाताओं का फीका उत्साह ही सात दशकों के चुनाव में अब तक शत प्रतिशत तो दूर की बात है, सत्तर प्रतिशत के आंकड़े को भी नहीं छू पाया है। मतदाताओं का मूड बदले और वो अपने मताधिकार का ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करें, इसकी जरूरत है।
मतदाताओं का मिजाज। चुनाव लोकतांत्रिक व्यवस्था की बुनियाद है। इसमें जनता को इस बात का अधिकार है कि वो अपनी सरकार को अपनी मर्जी से चुने। अपना मत देकर अपनी सरकार चुनने का अधिकार सबसे बड़ा अधिकार है। दरअसल चुनाव केवल सरकार चुनने तक ही सीमित नहीं होते, बल्कि ये नई विचारधारा, नए उम्मीदवार, नए मतदाता, नई नीति चुनने का बेहतर विकल्प होते हैं। मताधिकार का जितना ज्यादा इस्तेमाल होगा उतना ही लोकतंत्र मजबूत होगा और उससे जो नतीजे निकलकर सामने आएंगे वो इस बात का सबूत होगा कि देश की इतनी बड़ी आबादी चुने गए नेता और चुनी गई पार्टी में अपना विश्वास रखती है। चुनाव में असल में मतदाताओं की भागीदारी इस बात की पुष्टि होती है कि इसको लेकर वो कितने जागरूक हैं और वो चुनावी प्रक्रियाओं में किस हद तक यकीन रखते हैं। देश के सात दशकों से ज्यादा चुनाव में अभी तक मतदान का प्रतिशत सत्तर फीसदी के आंकड़े को नहीं छू पाया है और इस बार की शुरुआत भी काफी फीकी रही है और इसने राजनीतिक दलों के साथ ही चुनाव आयोग की भी टेंशन बढ़ा दी है। मतदाताओं का उत्साह चुनाव को लेकर क्यों ठंडा पड़ा है और कैसे उसमें नया जोश भरा जा सकता है, इसको लेकर भी मंथन जारी है।
मतदाताओं के मूड को समझने और उन्हें अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने के लिए प्रेरित करने के लिए कई स्तर पर प्रयास किए जा रहे हैं।
चुनाव में हर एक वोट महत्वपूर्ण है, एक एक वोट नतीजे को प्रभावित करता है और इसीलिए हर चुनाव में वोट प्रतिशत को बढ़ाने पर जोर दिया जाता है। पिछले चुनाव में इसमें बढ़ोतरी भी दर्ज हुई है, लेकिन इस बार मतदान के मामले में मतदाताओं का उत्साह फीका रहा। मतदान में कमी ने एक तरफ राजनीतिक दलों की परेशानी को बढ़ा दिया है, वहीं चुनाव आयोग भी इसको लेकर पसोपेश में है। यू पी और बिहार में राजनीतिक तौर पर लोग ज्यादा जागरूक हैं, लेकिन इस बार जिस तरह से मतदाताओं ने मतदान केंद्रों से दूरियां बढ़ाई हैं उसको लेकर कई तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। चुनावी नतीजों के असर को छोड़ भी दें तो मतदाताओं में मताधिकार के लिए प्रेरित करना मतदाताओं को ये बहुत ही ज़रूरी काम होता है और आप देखते हैं इसके लिए कई कैंपेन्स चलाए जाते हैं, बहुत सारे प्रयास किए जाते हैं। कोशिश ये की जाती है कि मतदाताओं को समझाया जाए कि ये उनका कितना बड़ा अधिकार है और जितना ज़्यादा से ज़्यादा मत होगा उतनी ज़्यादा बेहतर व्यवस्था हमारे सामने आएगी। ये बात भी तय है, किसी भी लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए बहुत महत्वपूर्ण है।
मतदाताओं का फीका उत्साह। पिछले लोकसभा चुनाव में मतदान के ट्रेंड पर गौर करें तो मतदाताओं में मताधिकार के इस्तेमाल को लेकर जागरूकता पैदा हुई है। खासकर मोदी युग की शुरुआत के बाद इसमें लगातार बढ़ोतरी दर्ज हुई है और इसे बेहद ही पॉजिटिव माना गया है। पिछले कुछ चुनाव से मतदान प्रतिशत में लगातार इजाफा दर्ज होता रहा है। दो हज़ार नौ के चुनाव में दो हज़ार चार की तुलना में वोट परसेंट में बढ़ोतरी दर्ज की गई थी। वहीं दो हज़ार चौदह के चुनाव में दो हज़ार नौ की तुलना में बम्पर voting हुई थी। इस चुनाव में करीब आठ प्रतिशत ज्यादा वोट पड़े थे। वहीं दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में दो हज़ार चौदह की तुलना में एक दशमलव छह प्रतिशत ज्यादा वोट पड़े थे। मगर इस बार के चुनाव में मतदाताओं में उस तरह का उत्साह नजर नहीं आ रहा है। अलग अलग राज्यों में सौ से ज्यादा सीटों पर हुए मतदान निराश करने वाले हैं। मतदान का औसत चौसठ प्रतिशत के करीब है, जो पिछले चुनाव के मुकाबले छह प्रतिशत कम है। हालांकि मतदान को लेकर कुछ राज्यों के मतदाताओं ने उम्मीद को बरकरार रखा है और इसमें त्रिपुरा सबसे आगे है। त्रिपुरा में अस्सी प्रतिशत से ज्यादा मतदाताओं ने अपने मताधिकार का इस्तेमाल करके देश का ध्यान अपनी ओर खींचा है। सबसे ज्यादा निराश करने वाला मतदान यू पी और बिहार का रहा है। यहां पर मतदाताओं के ठंडे उत्साह ने राजनीतिक दलों के साथ ही चुनाव आयोग की भी परेशानी को बढ़ा दिया है। दरअसल ये वो राज्य है जहां की आबादी भी बड़ी है और चुनाव को लेकर जोशो खरोश भी ज्यादा देखने को मिलता है। राजनीतिक तौर पर सक्रियता के मामले में ये राज्य अव्वल माने जाते रहे हैं, मगर इस बार स्थिति बदली हुई है।
बिहार में सबसे कम यानी सैंतालीस दशमलव पचास प्रतिशत voting हुई। यूपी में महज चौवन प्रतिशत के करीब मतदाताओं ने अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया, जो औसत से भी बेहद कम है। ऐसे में ये सवाल उठ रहे हैं कि वोटर्स मतदान करने के लिए मतदान केंद्र क्यों नहीं पहुंच रहे।
चुनाव में मतदान प्रतिशत को बढ़ाने को लेकर चुनाव आयोग संजीदा है। मतदाताओं को मतदान करने के लिए प्रेरित किया जा रहा है और इसमें उन मतदाताओं पर खास तौर पर फोकस किया गया है जो पहली बार अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने वाले हैं। चुनाव में मतदान की क्या अहमियत है और वोट डालने से किस तरह से फर्क पड़ता है, इन तमाम पहलुओं से युवाओं को प्रेरित किया जा रहा है। सोशल मीडिया से लेकर दूसरे चैनल्स जिसकी ज़्यादा लोगों तक एक्सेस है का इस्तेमाल करके उन्हें चुनाव में मतदान करने के लिए प्रेरित किया जा रहा है। हम सोशल मीडिया अकाउंट्स तो बहुत सारे देखते हैं, हम देखते हैं युवाओं में राजनीति को लेकर पोस्ट करने का बहुत क्रेज देखने को मिलता है, लेकिन जब मतदान केंद्रों पर जाने की बात आती है तो क्या होता है? कम से कम मतदान प्रतिशत तो यही बताता है।
वोट प्रतिशत बढ़ाने पर जोर। चुनाव आयोग विशेष अभियानों के तहत मतदाताओं को मतदान करने के लिए प्रेरित करने की कोशिश कर रहा है। इसी के तहत युवा वोटर्स, खासकर पहली बार वोट डालने जा रहे युवाओं के लिए आयोग ने टर्निंग अठारह नामक पहल की शुरुआत की। आयोग ने मतदाताओं को वोट करने के लिए जागरूक करने के मकसद से अलग अलग अभियान भी शुरू किए हैं। एक एक वोट का कितना महत्व है और ये किस तरह से चुनावी नतीजों पर असर डालता है, इसकी अहमियत से रूबरू कराने पर जोर दिया गया है। इसके साथ ही उनकी भागीदारी बढ़ाने की दिशा में भी कोशिश की जा रही है ताकि मतदान प्रतिशत को बढ़ाने में मदद मिले। चुनाव का पर्व, देश का गर्व। टर्निंग अठारह अभियान के तहत आयोग की ओर से चुनाव का पर्व देश का गर्व थीम के तहत खास संदेश दिया जा रहा है। युवा मतदाताओं का चुनावी प्रक्रिया की ओर ध्यान आकर्षित करने के लिए नागरिक जुड़ाव और जिम्मेदारी की भावना को बढ़ावा देने की कोशिश की जा रही है। साथ ही अठारह वर्ष की उम्र पूरी होने पर तुरंत मतदान करने की आवश्यकता पर जोर दिया जा रहा है। सोशल मीडिया से संदेश। सोशल मीडिया आधुनिक समाज में हमेशा मौजूद है और इसने लोगों के साथ संवाद करने के तरीके को बदल दिया है। पिछले दो दशकों में सोशल मीडिया का तेजी से विस्तार हुआ है, जिसमें अब दुनिया भर के सभी उम्र के लोगों द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली अलग अलग वेबसाइटें और एप्लीकेशन शामिल हैं। चुनाव आयोग युवाओं तक अपना संदेश पहुंचाने के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का सहारा ले रहा है। इसमें Facebook, Instagram, एक्स, यूट्यूब सहित व्हाट्सएप चैनल और लिंक्डइन जैसे प्रमुख प्लेटफॉर्मों का इस्तेमाल शामिल है। इसके अलावा संचार के दूसरे अहम प्लेटफॉर्म से भी मतदान करने के लिए लोगों को प्रेरित किया जा रहा है।
मतदान प्रतिशत को बढ़ाने के लिए बूथ लेवल की भी तैयारी की गई है। मतदाताओं को मतदान केंद्र तक लाने और उन्हें मताधिकार का इस्तेमाल करने के लिए प्रेरित करने पर प्रोत्साहन राशि देने तक का फैसला किया गया है। इसके अलावा उम्र दराज लोगों को मतदान केंद्र तक लाने के लिए वाहन की सुविधा उपलब्ध कराने के साथ ही मतदान केंद्रों पर भी सुविधाएं बढ़ाने पर जोर दिया गया है। मौसम के हिसाब से मतदान केंद्रों पर पीने के पानी से लेकर गर्मी से राहत दिलाने का इंतजाम किए जाने पर भी गौर किया गया है और उम्मीद की जा रही है कि इससे मतदाताओं को मताधिकार के इस्तेमाल करने में आसानी होगी। इसे voting ट्रेंड में पॉजिटिव बदलाव के तौर पर भी देखा जाएगा या पॉजिटिव बदलाव इन प्रयासों से आ सकता है, इस बात की उम्मीद की जा रही है।
बूथ स्तर की तैयारी। चुनाव में मतदान प्रतिशत बढ़ाने को लेकर अब बूथ स्तर पर बी एल ओ से लेकर मतदाताओं को मतदान के लिए प्रोत्साहित करने वाले अन्य कर्मियों को आयोग ने प्रोत्साहन राशि देने तक का फैसला किया है। हालांकि प्रोत्साहन राशि कितनी होगी ये अभी तय नहीं है। शीघ्र ही इस पर भी निर्णय कर जिलों को सूचित कर दिया जाएगा। जीविका दीदी, आशा एवं अन्य कर्मियों को भी इसका लाभ मिलेगा। साथ ही हर एक बूथ पर पिचासी वर्ष से ज्यादा उम्र के मतदाताओं को बूथ तक पहुंचाने के लिए वाहन तक की सुविधा भी उपलब्ध कराने के निर्देश दिए गए हैं। पटना में घर घर दस्तक अभियान की तर्ज पर मतदाताओं से व्यक्तिगत संपर्क कर मतदान की अपील करने पर जोर दिया गया है। बूथ पर गर्मी को देखते हुए हर हाल में शेड की व्यवस्था और पेयजल की व्यवस्था सुनिश्चित करने के निर्देश दिए गए हैं। साथ ही बूथों पर सेल्फी पॉइंट बनाया जाए जिससे मतदाता वोट डालने के बाद अपनी फोटो ले पाए।
चौबीस के चुनाव में voting ट्रेंड को लेकर बीजेपी पर विपक्ष का हमला तेज हो गया है। विपक्ष ने इसको लेकर बीजेपी को घेरना शुरू कर दिया है। अब ये बहुत महत्व की बात है कि जब voting ट्रेंड कम ज्यादा होता है तो इससे ये भी आकलन लगाया जाता है कि सत्ता विरोधी लहर चल रही है, सत्ता के पक्ष में लहर चल रही है। आप देखते हैं कि जितने भी राजनीतिक विश्लेषक होते हैं वो voting परसेंटेज के आधार पर यह तय करते हैं कि किस पार्टी के तरफ ये वोट परसेंटेज जा सकता है, यानी अगर कम मतदान हुआ है तो किसको नुकसान हो सकता है, ज्यादा मतदान हुआ है तो किसको फायदा हो सकता है। जैसी बहुत सारे गणित हैं जो मतदाताओं से जुड़े होते हैं। यानी कई बार नतीजे सिर्फ इसलिए बदल जाते हैं क्योंकि मतदाता घर से बाहर नहीं निकलते हैं।
बीजेपी ने कसी कमर। वोट प्रतिशत में कमी को लेकर जो राजनीतिक मतलब निकाले जा रहे हैं उसको देखते हुए विपक्षी दलों के हौसले बुलंद हैं, लेकिन बीजेपी इसको लेकर गंभीर है। बीजेपी चौबीस के चुनाव को ऐतिहासिक बनाना चाहती है और न सिर्फ अपनी जीत के बड़े लक्ष्य को हासिल करना चाहती है बल्कि अपना वोट शेयर भी बढ़ाना चाहती है। ये तभी संभव है जब देश भर में मतदान प्रतिशत पिछले चुनाव के मुकाबले ज्यादा हो। लिहाजा पार्टी स्तर पर बीजेपी ने वोट प्रतिशत बढ़ाने के लिए कमर कस ली है। चुनाव में voting ट्रेंड को देखते हुए गृहमंत्री अमित शाह और पार्टी अध्यक्ष जे पी नड्डा ने बैठक में राष्ट्रीय महासचिवों से सुझाव लिए और हर प्रदेश इकाई को अपने पदाधिकारियों को मतदान प्रतिशत बढ़ाने के लिए ड्यूटी लगाने के निर्देश दिए।
बीजेपी ने प्रदेश अध्यक्षों से कहा कि वो बूथ अध्यक्षों और पन्ना प्रमुखों से माध्यम से मतदाताओं को मतदान केंद्र तक ले जाए। हर कार्यकर्ता कम से कम दस लोगों को मतदान करने के लिए प्रेरित करे और उन्हें साथ ले जाए। इससे पार्टी का अपने समर्थकों का ज्यादा से ज्यादा मतदान कराने का लक्ष्य हासिल किया जा सके। बीजेपी का मानना है कि अधिक मतदान प्रतिशत से ही सीटों को ज्यादा मार्जिन से जीता जा सकता है। पहले चरण में कम मतदान के कई कारण बताए जा रहे हैं। दोनों तरफ के मतदाताओं की उदासीनता सामने आई। इसके अलावा गर्मी, वीकेंड पर मतदान तिथि का भी मतदान पर असर पड़ा। यूपी में अस्सी सीटें जीतने का लक्ष्य तय करने वाली बीजेपी बूथ मैनेजमेंट पर खासा जोर दे रही है। इसके लिए पार्टी ने हर बूथ पर कमेटी का गठन किया है और हर बूथ पर मतदाता सूची के जरिए हर घर के एक एक मतदाता की पहचान की जा रही है। पार्टी बूथ समिति के सदस्यों और कार्यकर्ताओं के समूहों को भी प्रेरित करने का प्रयास करेगी ताकि मतदाताओं को समूहों में अपने घरों से बाहर निकलने के लिए प्रेरित किया जा सके।
मतदान किसी भी लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए सबसे बड़ा हथियार है, सबसे बड़ी ताकत है। ये देश दुनिया का सबसे युवा देश है, सबसे बड़ी युवा आबादी भारत में रहती है। निश्चित तौर पर अब ऐसे कई युवा हैं जिन्होंने राजनीति के इस नए ट्रेंड को देखा है, सोशल मीडिया के इस दौर को देखा है और अब धीरे धीरे ये युवा वोट देने के लायक हो गए हैं और इनकी तादाद बहुत ज़्यादा है। आप देख रहे होंगे जितने भी मैनिफेस्टो आए, जितने भी नेता अपने भाषण देते हैं, वो युवाओं पर ध्यान केंद्रित करते हैं। देश बदल रहा है, इन्हीं युवाओं को आगे जाकर ये सारी जिम्मेदारियां संभालनी है, चाहे वो राजनीति की बात हो, चाहे अधिकारियों के तौर पर उनका सामने आना हो या किसी भी अन्य फील्ड में अपनी अप, अपनी योग्यता का उन्हें प्रदर्शन करना हो। इन युवाओं का मताधिकार भी उतना ही महत्वपूर्ण है। देखिए, मत चाहे एक अठारह वर्ष के युवा का हो या फिर एक साठ सत्तर अस्सी साल के बुजुर्ग का हो, महिला का हो, पुरुष का हो, किसी जाति किसी समुदाय का हो, वोट की ताकत एक जैसी होती है। इसीलिए हम सभी को अपने मताधिकार का इस्तेमाल अवश्य करना चाहिए। हमारी इस खास पेशकश में आज के लिए इतना ही। बाकी की देश दुनिया की खबरों के लिए बने रहिए Bharat Express के साथ। नमस्कार।